आज मैं बताऊंगा हलवाई जैसा परफेक्ट रसगुला बनाने की टेक्निक बहुत सारी टेक्निक्स हैं वैसे तो मैंने कई वीडियो अल्डेडी बना रखा है लेकिन कई लोगों के कमेंट आए कि हमसे जो रसगुला है वो फट जा रहा है सही नहीं बन पार रहा है तो इस यह अब मेरे चैनल को डेली चेक आउट कर सकते तो चलिए स्टार करते हैं पनीर के रसगुले बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए दूद तो मैंने ग्यास पर कड़ाई रखा है गरम होने के लिए और यहां पर मैं डालूँगा दूद तो दूद मैं इसमें डाल देत आप सभी को ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आए तो यह देखें दस किलो दूद आपने अच्छे से उबाल लेना जितना भी अपने दूद का बनाना है तो इसको एक बार बाला दे लाएंगे बस उबाल के इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे तो यह मेरे जो दूद है है और इसको मैं किसी भी बड़े वर्थन में निकाल देता हूं ताकि जल्दी ठंडा हो जाए तो यह दीखें से अपने रस गुल्य के बनाने के लिए इसी हडाई को मैंने डुबारा धो लिया अच्छे से आब इसमें जमें समइब मैं ड्यू-दकने की चीनी और पांच किलो पानी तो आप सभी को पता है कि जितना दूद यूज किया जाता है उतना ही चासनी यूज किया जाता है तो मैंने दस किलो दूद यूज किया है तो दस किलो चीनी यूज करूँगा तो दस किलो चीनी और पांच किलो पानी मैंने इसमें डाल दिया अब इसको उबालाने तक कावेट करेंगे तो उबाला आ चुका है, अब मैं इसको हिला इसलिए निरा कि उपर सी जो कच्ड़े वाली मलाई जमा हो रही है, इसको जमा हो ने देते हैं जहाग, तो इसको अब निकाल देते हैं, धीरे-धीरे करके, जब उपर से इकठा हो जाए, इ गन्य की जूस की तरह लग रहा है तो देखिए इसको हम साफ करेंगे साफ करने के लिए मैंने दूद का यूज किया है 100 ग्राम दूद है एक्चली यह 300 ml का गलास है तो 100 ग्राम दूद और 200 ml पानी मैंने इसमें मिक्स करके दोनों साथ में डाला है तो यह देखिए अब इसको अच्छे से साफ करेंगे अब यह थोड़ा सा उबालाने तक का वेड करेंगे तो उबाला चुकी है अब जो दूद है दूद की जो पनीर है वो फटके ऊपर आजाएगा तो उसी के साथ साथ जो बाकी का कच्रा है वो भी इऊपर ही जमा हो जाएगा तो हम इसको है अब धिरे-धिरे चास Nee है साफ होने लग गई है थोड़ा सब करेंगे अभी भी इसको साफ करना जुरूरी है तो साफ करने के लिए हाइडरो पाउडर की यूज करते हूं आप सभी को पता है तो थोड़ा सा एक पींच है थोड़ इसको बनाते हैं, पनीर ज्यादा ठंडा भीनी चाहिए, हात लगा साथ, उसके बाद यहां पे मैंने दूद को फाणने के लिए, पनीर वाला मसाला मिलता है, जरूद दूद को आराम-ाराम से पनी----- हम करना दे रहता है, कि जब तक फड़ता नहीं तब तक इसको डालते रहना है कि इसको कोई मेजरमेंट नहीं होता कि पानी कितना चाहिए या फिर अपन तेजाब कितना चाहिए तो यहां पर मैंने डाल दिया है और मारा जो दूद है वो फट चुका है बिल्कुल अच्छे से अब इसको हम छान लेंगे कपड़े में तो यहां पर मैंने कपड़ा लगाया है और इसको अच्छे से इसका जो पानी है वो निकालेंगे आप सभी को पता है यह मैंने कई प्र पानी हमारा जो निकल चुका है विसको एक ट्रे में डालके एक बरतन में डालके इसको अपने चेना को जो हमारा चेना रेडी हुआ है पनीर इसको हाथों से अच्छे से मैश करेंगे मक्खन की तरह होना चाहिए बिल्कुल हमने ठंडा करके पनीर फारा है ना दूदद को ठंडा करके soft पनीर बोलते हैं इसको ठंडा करने के बास soft पनीर होता आये तो तो 50 ग्राम मैंने घी डाला है घी से क्या होता है जो हमारा रसगुला है बहुत बढ़िया से फोलता है और बस अब इसको भी मिक्स कर देंगे अच्छे से और उसके बाद इसको निकाल के रख देंगे फ्रीज में तो मैं इसमें दूसरे बरतन में डाल रहा हूं फ्रीज में पर देख लेते हैं दो किलो 800 ग्राम तो यह जो ट्रे है वह है और दो किलो हमारी पनेर और मैं यहां फ्रीज में रख देता हूं टो अबढ़ा पड़ा है इसमें कहीं भी अर्जस्ट कर देता हूं मैं तो 10 मिंट में ही बिल्कुल बड़िया चीर्ट हो जाए गाए तो 10 मिं निलेकर देवाइब को वाम कि वालें तो थोड़ा सवाइश करेंगे ज्यादा नहीं और स्के बाद पॉस तो अच्छे से करना है थोड़ा सा मसाली डाल लेते हैं आपने तो इसमें मैंने डाला है वण फूर्थ टीस्पून मीठा सोडा और दो चम्मच उसी चम्मच से दो बड़े चम्मच मैंने बेकिंग पाउडर डाला है बस इतना साथ पहले मिक्स कर देना है यह देखिए अब इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें मैं डालूंगा आरा रोड पाउडर 200 ग्राम तो दो किलो पनीर में मैं 200 ग्राम आर रोड पाउडर का यूज़ कर रहा हूँ एक किलो पनीर है तो 100 ग्राम यूज़ कर सकते हो आप अब कुछ लोग ये पूछेंगे मैदा क्यों नहीं बनाया डाला इसमें तो मैदा और सूजी भी डालते हैं इसमें मैदा भी डालते हैं लेकिन मैदा क्यों नहीं डालते हैं मैंने इसलिए नहीं डाला मैं आपको आगे बताऊंगा तो यहां पर सूजी पहले डाल देता हूं सूजी मैं डाल रहा हूं 160 ग्राम के करीब उपर नहीं चे हो जाए कोई फरक नहीं पड़ता दो चार दस ग्राम से तो अब सूजी भी मैंने इसमें कोई बैख वैले लगा सकते हो और कोई भी कलर भी लगा सकते हो यहां भ्यापने है और इसकी गोल सरी है अब इसलिए बना लेनी है आपने जो भी शेब के बनाना चाहो लिया गुल जो वह चाहो अगे तप स्को बना सकते हो तो मैंने यहां पर बनाना रेडी कर दिया है इसको इसी तरह से आपने सारे रेडी कर लेने हैं तो यह देखिए मैंने सारे रेडी कर लिया है सेम तरीके से और अब इसको हम चासनी में डालेंगे तो चासनी मैंने ग्यास आन कर दिया है हाई फ्लेम पे ताकि जो हमारी चास्थी है वो बिलकुल उबलने लग जाए अब यहाँ पे हमारी चास्थी वो बहुत रही जाए अब मम डालेंगे रीठे का पाने ऑंदर लेना है यद्धे बाद उसका पानि अंदर डाल देना है कर नहीं डालना चांते हैं थे अंदर जाएगा तो इसमें जाग बनाने के लिए रिठे का यूज किया जाता है बस उसके बाद हम इसको अपने रसगुले हैं तो यहां पर डाल देंगे लेकिन अगर यह साइड में जमा हो जाए तो इसको हलका सा अपनी छानने से थोड़ा सा इसको हिला सकते हो ताकि पीच में हो जाए तो इसमें ज्यादा टच नहीं करना तो आपके रसगुले जो है वो टूट जाएंगे तो बिल्कुल पांच मिनट तक इसको जाग से कवर रह तो मैंने पांच मिनट से ज्यादा इसको अभी तक टच नहीं किया है तो अब इसमें थोड़ा सा हमें पानी डालना पड़ेगा क्योंकि हमारी चासनी पांच मिनट से उबल रही है तो थिक हो गई होगी तो चासनी पतली करने लिए थोड़ा सा पानी डालना पड़ेगा य और यहां पर हमारे रसगुले फूल के दो गुना हो गए उसके और इसमें मैंने पानी डाल दिया है तो देखिए हमारे जो रसगुले अभी कच्चे है क्योंकि यह उपर फ्लोट कर रहे हैं बिल्कुल अगर चासनी में जब डूब जाएं तो समझ लिजिए कि यह पक चुके हैं लेकिन यह वीर तक डूबे नहीं है और यह उपर तैयर रहे हैं अभी तक तो वस अब इसको पकाते रहेंगे 5-10 मिनट तक 10 मिनट में हम बहुत बढ़िया इसको रसगुले को पका देंगे तो करीब 10 मिनट के बाद में इसको उपन करता हूँ हम यह देखिए 10 मिनट के बाद में थोड़ा सा पानी इसमें और डाल दूँगा क्योंकि हमारी चासनी फिर से गाड़ी हो चुकी होगी तो जब पानी डालने के मतलब यह होता है चासनी पतली भी हो जाएगी और जब प आप हैी तो इसी तरह से सेम देदी रहा कि इसी तरह से अपका जो रसगुलगा है वो पक जाए और चासनी में उसको उठाके देखिए ऑगराप जो रसगुलगा है जासनी के अंदर बिलकुल डूब रहा है यह देखिए अभी तक नहीं डूब रहा है आध jsem से जाद आफ याद रखे अगर जादा पानी भी डाल दिया तो आपके रसगुले फट सकते हैं कुछ लोग पूछते हैं कि जो हमारे रसगुले होते हैं उसमें वो फ्लैट क्यों हो जाता है वो लाल क्यों हो जाता है कुछ लोग पानी उसमें बिल्कुल डालते ही नहीं है इसलिए कम ऊती होगी आपकी बस इतना है pentru मारे अरत गुल्ले बिल्कूल आप रेड़ी हो चुके न हैं थे बिल्कुल डूब चुके हैं तो सुधी अन्दर डूब आ यह दिख़ा रहा हूं तो यहां पे अल्डीक कर दिया है भंद तो देखिए इसको मैं अभी टच नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा गरम है मैं इसको आपको उठा के दिखाना बजाता हूँ लेकिन उठा नहीं पा रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा गरम है में उंगली तक जल रही है तो I think आपको वीडियो में काफी ज़़धा नॉलेज मिली होगी तो I hope आप सभी को समाझ आगए करस गुले कैसे बनाते हैं आपको वीडियो कैसे लगी केमें जरूर बताइए वीडियो को लाइक नहीं कि तो वीडियो को लाइक कर दीजी तक कि आपको आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिलते रहें तो मैं रोज आसे नहीं वीडियो से अब्लोड गरता रहता हूं तो आप मेरे चैनल को जडियली चेक आउट कर सकते हो